नमस्कार, apkaakhbar के यूट्यूब चैनल पर आपका स्वागत है। मैं हूं pradeep singh. आज soniagandhi ने आम आदमी पार्टी के नेता और राज्यसभा सदस्य संजय सिंह को एक संदेश भेजा कि हम आपके समर्थन में हैं, हम आपका समर्थन करते हैं। अब ये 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 उनका संदेश बड़ा अजीब सा है। अजीब इसलिए कि जो लोग कांग्रेस और आम आदमी पार्टी की अदावत को जानते हैं, दुश्मनी को जानते हैं, प्रतिस्पर्धा को जानते हैं, उनके लिए थोड़ा आश्चर्यजनक होगा। ये बात अगर जयराम रमेश कहते तो समझ में आती, और शायद मल्लिकार्जुन खड़गे कहते तो भी एक बात एक बार समझ में आती कि वो विपक्षी एकता की कोशिश कर रहे हैं। soniagandhi क्यों कर रही? soniagandhi को ये ट्वीट करने की क्या ज़रूरत थी? आम आदमी पार्टी को इतना खुश करने की क्या ज़रूरत थी? आम आदमी पार्टी को आउट ऑफ द वे जाके सपोर्ट करने की soniagandhi को क्या ज़रूरत थी? ये मेरे मन में सवाल उठा जब से ये पढ़ा मैंने। तो ज़रा नज़र घुमाकर पीछे देखा तो जिस तरह से कांग्रेस पार्टी बिल्कुल उतारू है इस गठबंधन को सफल बनाने के लिए, जितनी उद्यत है कांग्रेस पार्टी, जितनी बेचैन है इस गठबंधन को लेकर और इसके नाम को लेकर जो विवाद चल रहा है उसको छोड़ दें अभी, तो उस सब को लेकर एक बात समझना मुश्किल हो रहा था कि आखिर कांग्रेस पार्टी ये चाहती क्यों है, क्योंकि जो गठबंधन बनता हुआ दिख रहा है वो दरअसल यूपीए का ही विस्तार है, और विस्तार भी नहीं है। जो दल साथ आएंगे, जिनके साथ सीटों का समझौता होगा, उनमें तीन पार्टियों को छोड़कर, ये बात पहले भी कह चुका हूँ, दोहरा रहा हूँ इस इस बात को थोड़ा स्पष्ट करने के लिए, तीन पार्टियों को छोड़कर बाकी ज़्यादातर पार्टियां कांग्रेस के साथ पहले से हैं। तो वो तीन पार्टियां कौन सी हैं? पश्चिम बंगाल में तृणमूल कांग्रेस, उसके अलावा पंजाब और दिल्ली में आम आदमी पार्टी और उत्तर प्रदेश में समाजवादी पार्टी। तृणमूल कांग्रेस को मैंने बताया था ममता बनर्जी को खुश करने के लिए किस तरह से पूरा पूरा जो है तन मन धन से जुट गई कांग्रेस पार्टी बेंगलुरु की बैठक में, तो वो वो एक बात समझ में आती है। उत्तर प्रदेश में soniagandhi लड़ें, प्रियंका वाड्रा लड़ें या राहुल गांधी चुनाव लड़ें, वो जी उनके जीतने की संभावना अगर बनती है तो समाजवादी के पार्टी के साथ आने से बनती है। लेकिन समाजवादी पार्टी की ओर ऐसा रुख नहीं दिखाई दे रहा है soniagandhi का और कांग्रेस का, जैसा आम आदमी पार्टी और तृणमूल कांग्रेस की ओर दिख रहा है। तृणमूल कांग्रेस जहां सत्ता में है पश्चिम बंगाल, बयालीस लोकसभा की सीटें हैं। पंजाब और दिल्ली में आम आदमी पार्टी की सरकार है, दिल्ली में सात और पंजाब में तेरह लोकसभा सीटें हैं, बीस बीस और चालीस साठ बासठ सीटें हैं लोकसभा की, जो ये दोनों पार्टियां मिलकर जहां पर प्रभावी हैं।
लोकसभा की दृष्टि से है कि नहीं उसकी बात बाद में करेंगे, लेकिन विधानसभा में कम से कम तीनों राज्यों में इनकी सरकार है। और समाजवादी पार्टी उस राज्य से आती है जहां लोकसभा की 80 सीटें हैं, फिर भी समाजवादी पार्टी को वो भाव नहीं मिल रहा है। आखिर क्यों? दरअसल कांग्रेस पार्टी बहुत परेशान है। देखिए, कांग्रेस पार्टी लगातार दो चुनाव हार चुकी है और दो चुनाव चुनाव हारने का मतलब है 10 साल सत्ता से बाहर। इतने लंबे समय तक कांग्रेस पार्टी मुझे याद नहीं है कि कब सत्ता से बाहर थी, थी ही नहीं। आप देखिए, पहली बार सत्ता से बाहर हुई 1977 में, 1977 में, 80 में वापस आ गई। फिर 89 में बाहर हुई, 91 में वापस आ गई, फिर 96 में बाहर हुई और संयुक्त मोर्चा के नाम पर, जो समर्थन के नाम पर, फिर एक तरह से सरकार के बाहर से ही सही, लेकिन समर्थन, उसी के समर्थन से दो सरकारें बनी, एच डी देवगौड़ा और इंद्र कुमार गुजराल की, वो हो गया। फिर और उससे पहले 1990 में चंद्रशेखर की सरकार बनी, वो कांग्रेस पार्टी के समर्थन से बनी। 98 और 99 का चुनाव हारी, मतलब कुल मिलाकर भारतीय जनता पार्टी का शासन रहा छः साल। तो छः साल इससे पहले मैक्सिमम था जब कांग्रेस पार्टी सत्ता से बाहर रही थी, उसके बाद 10 साल सत्ता में रही। अब साढ़े नौ साल हो गए हैं, 10 साल होने जा रहे हैं, लगातार बाहर है। और इस बात की प्रबल संभावना है कि तीसरी बार भी नरेंद्र मोदी की सरकार लौटकर आ रही है। ये ये जो दृश्य है, ये जो सिनेरियो है, वो कांग्रेस पार्टी को अंदर से उसने हिला कर रख दिया है। पंद्रह साल सत्ता से बाहर रहकर सरवाइव करना पॉलिटिकली सबके बस की बात नहीं है। पार्टियां खत्म भी होती हैं। एक पार्टी का आपको उदाहरण दूंगा। आप में से बहुत से लोगों ने, जो युवा हैं, जिनकी उम्र 40-45 साल है, उन्होंने शायद उस पार्टी का नाम भी हो सकता है न सुना हो। नाम था स्वतंत्र पार्टी। उसके अध्यक्ष थे मीनू मसानी और उस उसको बनाया था मीनू मसानी और सी राजगोपालाचारी राजा जी, इन दो लोगों ने मिलकर बनाया था। और ये पार्टी ऐसी थी जो भारत में फ्री इकॉनमी की वकालत करती थी। जो 1991 में कांग्रेस पार्टी ने किया अर्थव्यवस्था को लेकर, उसकी वकालत वो उस समय से कर रहे थे। ये पार्टी बनी 1959 में। जब 1950 और और ये मीनू मसानी के बारे में बता दें कि ये लोकनायक जयप्रकाश नारायण के बहुत करीबी थे। 1957 में जेपी ने बिहार से इनको लोकसभा चुनाव जिताने का प्रयास किया और जिताया भी।
1959 में ये पार्टी बनी तो किसी ने उसके 15-20 दिन बाद उस समय के प्रधानमंत्री जवाहरलाल नेहरू से इस पार्टी के बारे में पूछा तो उन्होंने हंसते हुए कहा कि ये भूत है, वो, वो जो 100 साल पुराना भूत, अतीत का भूत है, वो आया है। उनका मतलब था कि ये कैपिटलिज्म का ज़माना जा चुका है, ये सोशलिज्म का ज़माना है। ऐसे ज़माने में ऐसी पार्टी, तो किसी ने कहा कि भूत परेशान भी तो करता है, उसकी न्यूसेंस वैल्यू भी होती है। उन्होंने कहा हाँ ये बात तो सही है, होती है। और उस भूत का की न्यूसेंस वैल्यू दिखाई दी, नेहरू को तो नहीं देखी लेकिन इंदिरा गांधी को दिखाई दी। उन्नीस सौ सड़सठ, नाइनटीन सिक्सटी सेवन वो समय था जब आज़ादी के बाद कांग्रेस सबसे कमज़ोर दिखी। हालांकि 1969 में उसका विभाजन हो गया और ज़्यादा कमज़ोर हो गई। 1967 में कांग्रेस 71 सीटें हार गई जो पिछली बार जीती थी। कांग्रेस की सीटें तीन सौ इकसठ, थ्री सिक्सटी वन से घटकर 283 पर आ गई और स्वतंत्र पार्टी को लोकसभा में 44 सीटों पर विजय मिली। अभी आज़ादी के बाद किसी विपक्षी दल की सबसे अच्छी परफॉर्मेंस थी। तो वो मीनू मसानी जो ब-, जो है वो पूरे विपक्ष के नेता बन गए लोकसभा में। हालांकि प्रतिपक्ष के नेता का पद कांग्रेस पार्टी ने उनको नहीं दिया। आपको याद होगा 2014 में जब 44-45 सीटें आई कांग्रेस पार्टी की, तब बहुत से लोग वकालत कर रहे थे कि narendramodi को, बीजेपी को बड़ा दिल दिखाना चाहिए और उनको कांग्रेस पार्टी के नेता को लोकसभा में नेता प्रतिपक्ष का दर्जा देना चाहिए। उसका जो नियम है उसके हिसाब से आपके लोकसभा की जो टोटल स्ट्रेंथ है उसका 10% सदस्य अगर आपके हैं तो आपको नेता प्रतिपक्ष का दर्जा मिलता है आपके नेता को। लेकिन उस समय किसी ने इंदिरा गांधी से ये नहीं कहा कि आपको बड़ा दिल दिखाना चाहिए और मीनू मसानी को नेता प्रतिपक्ष बना देना चाहिए। देखिए कैसे सोच में बदलाव आता है, किस तरह से एक तरफा सोच चलती है। कांग्रेस के पक्ष में एजेंडा नैरेटिव चलाने वालों की, वाले इंटेलेक्चुअल्स की इस देश में हमेशा भरमार रही है और आज भी है। आज भी ऐसे लोग हैं जो कांग्रेस के पक्ष में एजेंडा नैरेटिव चलाते हैं और उससे ज़्यादा वो मोदी और भाजपा के विरोध में नैरेटिव चलाते हैं। तो ऐसे लोगों पर भी संकट है, उसकी भी बात करता हूँ। और उस समय 1967 में 16 राज्य थे देश में कुल। 16 में से 7 राज्यों में कांग्रेस की सरकार चली गई। एक पार्टी थी उस समय गणतंत्र परिषद। गणतंत्र परिषद और स्वतंत्र पार्टी का मर्जर हो गया और दोनों ने मिलकर उड़ीसा में सरकार बना ली।
राजस्थान में और आंध्र प्रदेश में स्वतंत्र पार्टी नंबर दो की पार्टी हो गई। तमिलनाडु में पहली बार कांग्रेस को हराकर, और कांग्रेस उसके बाद कभी लौट नहीं पाई आज तक, तो कांग्रेस को हराकर डीएमके का गठबंधन जीत कर आया, उस गठबंधन में स्वतंत्र पार्टी भी शामिल थी। तो इससे अंदाज़ा लगाइए कि उस पार्टी का जनाधार व्यापक था, भले ही बहुत बड़ी पार्टी नहीं थी, लेकिन वो मल्टी स्टेट पार्टी थी, अलग-अलग राज्यों में प्रभावशाली थी। लेकिन 1971 का चुनाव हुआ लोकसभा का, आपको याद होगा नारा, इंदिरा गांधी ने नारा दिया, मैं कहती हूँ गरीबी हटाओ, ये कहते हैं इंदिरा हटाओ, और लोग इंदिरा गांधी के साथ हो गए। उन्होंने बैंकों का नेशनलाइजेशन किया, उसका विरोध किया किसने? स्वतंत्र पार्टी ने। इसके खिलाफ पिटीशन किया। उसके अलावा प्रिवी पर्स खत्म करने का विधेयक लेकर आई इंदिरा गांधी, उसका भी विरोध किया स्वतंत्र पार्टी ने, वो संसद से गिर गया बिल, पास नहीं हो पाया। फिर जब 1971 में जीत कर आई, तब फिर से वो बिल वो लेकर आई और वो पास हुआ और प्रिवी पर्स खत्म हुआ। तो आज जो इकोनॉमिक रिफॉर्म हम देख रहे हैं, वो विरोध का कारण उनका उनका जो है सबसे बड़ा जो मुद्दा था स्वतंत्र पार्टी का और बाकी विपक्षी दलों का, वो ये कि जब इन रियासतों का विलय हो रहा था भारत में, तो ये शर्त थी उनकी कि सरकार उनको प्रिवी पर्स देगी और ये सोवरेन गारंटी थी। कोई भी सरकार दुनिया की किसी भी देश की अपने सोवरेन गारंटी से पीछे नहीं हट सकती, ये उस सरकार के बारे में कोई अच्छी धारणा नहीं बनती। लेकिन इंदिरा गांधी उस समय जो है वो समाजवाद के घोड़े पर सवार थी, उन्होंने ये सब किया, बैंकों का राष्ट्रीयकरण किया, नहीं माना। हालांकि बैंकों के राष्ट्रीयकरण के मामले में स्वतंत्र पार्टी के विरोध के बाद जो उन्होंने suprem court में पिटीशन किया था, उसके बाद इंदिरा गांधी को रिवाइज्ड जो है बैंक नेशनलाइजेशन बिल लेकर आना पड़ा था। 71 में स्वतंत्र पार्टी साफ हो गई, सिर्फ 8 सीटें आई लोकसभा की। उसके बाद धीरे धीरे पार्टी डिसइंटीग्रेट हो गई। तो पार्टी को चलाने के लिए एक अगर सत्ता में नहीं आती है तो भी एक बड़ी जीत की ज़रूरत होती है। अब आप एक सवाल उठा सकते हैं कि उन्नीस सौ चौरासी में तो सिर्फ 2 सीटें आई थी बीजेपी की, वो कैसे सरवाइव कर गई? लगातार चुनाव हारती रही। उन्नीस सौ चौरासी का चुनाव हारी जिसमें 2 सीटें आई थी, और 1980 में तो जनता पार्टी का पार्ट थी, अलग नहीं हुई थी तब तक, चुनाव तक, चुनाव के बाद भारतीय जनता पार्टी बनी। उससे पहले जनसंघ के समय तो लगातार हारती रही। फर्क ये है, स्वतंत्र पार्टी के पीछे कोई राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ नहीं था जो बीजेपी के पीछे है। उन्नीस सौ चौरासी और आज का दिन भारतीय जनता पार्टी ने पीछे मुड़कर नहीं देखा।
चौरासी की दो की तुलना में पचासी सीटें हुई 89 में, फिर 91 में 121 हुई या 120 थी, उसके बाद 96 में 160 162 हुई, फिर आपको मालूम है 98 में 182, फिर 181, 182 हुई और 2004 और 9 में हारी बीजेपी, लेकिन उसकी सीटों की संख्या लोकसभा में 100 के नीचे कभी नहीं आई। कांग्रेस पार्टी की जो इतने लंबे समय तक 50 साल से लगभग 55 साल तक, मतलब जिन पार्टियों को समर्थन दिया बाहर से सरकारों को, उनको भी जोड़ लें तो 55 साल से ज़्यादा समय तक कांग्रेस पार्टी सत्ता में रही। इसके बावजूद लगातार दो चुनावों में पार्टी 100 के नीचे है, 100 क्या कहिए कि 50 के आसपास है। एक में 2014 में 50 भी नहीं पहुंच पाई, इस बार तिरपन सीटें आई थी। तो ये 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 जो सिनेरियो है, ये जो दृश्य है, ये कांग्रेस पार्टी के लिए बड़ा भयावह है। वो अपनी ताकत बढ़ाना चाहती है, भले ही इसके लिए ग्राउंड कंसीड करना पड़े। इसीलिए क्षेत्रीय दलों को कुछ भी देने को तैयार है, इसीलिए आम आदमी पार्टी से समझौता करने को तैयार है कि अगर पंजाब और दिल्ली में समझौता हो जाएगा, कुछ तो सीटें मिलेंगी, आम आदमी पार्टी को भी फ़ायदा होगा, हमको भी फ़ायदा होगा। अगर बंगाल में समझौता हो जाता है तृणमूल कांग्रेस से तो कुछ सीटें जो मिलेंगी उसके जीतने की संभावना है। उत्तर प्रदेश में समाजवादी पार्टी से हो जाता है, दो तीन चार सीटें जो भी मिल जाएं उनमें से एक दो सीटें जीतने की संभावना है। इस तरह उसकी पार्टी के लोकसभा सदस्यों की संख्या बढ़ जाएगी। तो उससे क्या होगा, सरकार तो बनेगी नहीं। ये कांग्रेस को भी मालूम है सरकार नहीं बनेगी। उसको ये भी मालूम है कि ये जो गठबंधन है उसकी सरकार नहीं बनने जा रही, वो सत्ता में नहीं आने जा रही। लेकिन अगर उसकी सीटें बढ़ती है, ये गठबंधन बनता है, तो दो चीज़ें होंगी। एक, कांग्रेस ये मैसेज दे रही है मतदाताओं को कि हम अब भी लड़ने की स्थिति में हैं, भले ही जीतने की स्थिति में नहीं हो। दूसरा मामला यह है कि अपने कार्यकर्ताओं को ये संदेश दे रही है कि निराश होने की ज़रूरत नहीं है, अच्छे दिन आएंगे। लेकिन जब मोदी जाएंगे तब तो अच्छे दिन आएंगे और उसके बाद भी अच्छे दिन आएंगे, इसकी कोई उम्मीद नहीं है। लेकिन उन सब उम्मीदों पर पानी फेर दिया प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने। दुनिया के दस सबसे बड़े कन्वेंशन सेंटर्स में से एक जो प्रगति मैदान में बना है, उसका उन्होंने लोकार्पण किया और ये रिकॉर्ड टाइम में बना है, बावजूद इसके कि देश में दो साल तक कोरोना का काल था और काम धाम में बड़ी मुश्किल आई, बड़ी देरी हुई, उस सब के बावजूद उन्होंने कहा क्या, उनके भाषण में बहुत सी बातें थी, लेकिन जो सबसे महत्वपूर्ण वाक्य था, उन्होंने कहा कि अपनी सरकार के तीसरे कार्यकाल में मैं ये वादा करता हूँ, ये मोदी का वादा है, मैं ये गारंटी देता हूँ कि भारत को दुनिया की तीसरी सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था बना दूंगा।
तो ये अविश्वास प्रस्ताव से पहले का विश्वास है, जीत का विश्वास, लोगों के भरोसे का विश्वास, मतदाता के विश्वास का विश्वास, यानी मतदाता का जो भरोसा, जो विश्वास प्रधानमंत्री पर है और भारतीय जनता पार्टी पर है, उससे उनका विश्वास ये जगता है, उससे आता है वो ये कॉन्फिडेंस उनके अंदर, जिससे वो ऐसा दावा कर सके कि तीसरी टर्म भी उनकी आ रही है। विपक्ष के लिए ये खबर निश्चित रूप से अच्छी नहीं है। अगर सत्ता के साढ़े नौ साल होने के बाद, यानी सरकार में साढ़े नौ साल रहने के बाद कोई प्रधानमंत्री इतने विश्वास से, इतने भरोसे के साथ ये दावा करता है कि वो तीसरी बार आ रहा है, वैसे पार्टियां दावा करती हैं, नेता दावा करते हैं, लेकिन प्रधानमंत्री जब बोल रहे थे तो उनके अंदर का विश्वास आप देखते तो आप भी जो है इस बात से सहमत होते। चुनाव का नतीजा जो आएगा आएगा, लेकिन उनका विश्वास पूरा है, अटल विश्वास है कि हम फिर आ रहे हैं, तीसरी बार आ रहे हैं, इसमें कहीं कोई शंका की गुंजाइश नहीं है। ये है जो कांग्रेस पार्टी को और डराएगा। ये अविश्वास प्रस्ताव मैंने पिछले वीडियो में कहा था, फिर कह रहा हूँ, ये अविश्वास प्रस्ताव प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के लिए अवसर की तरह आया है। विपक्ष की जो एकता हो रही है उसकी धज्जियां उड़ाने के लिए, उसके विश्वसनीयता को कम करने के लिए इस अवसर का वो भरपूर लाभ उठाएंगे। और ये अवसर आया है लोकसभा चुनाव से कुछ महीने पहले, तो इससे आप समझ लीजिए कि उनका जब भी अविश्वास प्रस्ताव पर बहस होती है, अगले हफ्ते होगी, किसी दिन स्पीकर तय करेंगे किस दिन होगी, उस दिन आप देखिएगा जब जवाब आएगा प्रधानमंत्री का, तो कांग्रेस का ये जो सारा हमला दिखाई दे रहा है, विपक्ष का जो आक्रामक तेवर दिखाई दे रहा है, सब पर पानी फिर जाएगा। क्यों? क्योंकि इस समय देश में मोदी से बड़ा कोई कम्युनिकेटर है नहीं। मोदी की लोकप्रियता, मोदी की विश्वसनीयता और उनकी नीयत पर भरोसा लोगों का, उसका कोई मुकाबला करने वाला नहीं है किसी पार्टी में। तो इंतज़ार कीजिए अविश्वास प्रस्ताव पर मोदी के भाषण का। जब भाषण हो जाएगा तो उस पर फिर हम लोग भी चर्चा करेंगे। तो आज के अंक में इतना ही, अगले अंक में फिर मिलेंगे किसी नए मुद्दे के साथ। तब तक के लिए अनुमति दीजिए। आपसे अनुरोध है कि ये चैनल देखिए, शेयर कीजिए, लाइक कीजिए और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। नमस्कार।